EPFO पेंशन भोगियों के लिए बड़ी खबर, न्यूनतम पेंशन नौ हजार रुपये करने की तैयारी। सरकार EPFO पेंशन भोगियों की न्यूनतम पेंशन को एक हजार रुपये से बढ़ाकर नौ हजार रुपये करने पर विचार कर रही है। यह निर्णय श्रम मंत्रालय की आगामी बैठक में लिया जा सकता है, जिससे लाखों पेंशन भोगियों को आर्थिक राहत मिलने की उम्मीद है। नई दिल्ली, कर्मचारी भविष्य निधि संगठन EPFO के लाखों पेंशन भोगियों के लिए एक महत्वपूर्ण खबर आ सकती है। सरकार वर्तमान न्यूनतम मासिक पेंशन को एक हजार रुपये से बढ़ाकर नौ हजार रुपये करने की योजना पर गंभीरता से विचार कर रही है। यह महत्वपूर्ण फैसला श्रम मंत्रालय की आगामी बैठक में लिया जा सकता है, जिससे पेंशन भोगियों को बड़ी राहत मिल सकती है। पेंशन भोगियों की लंबे समय से मांग। कई वर्षों से EPFO के पेंशनर्स न्यूनतम पेंशन में बढ़ोतरी की मांग कर रहे हैं। मौजूदा एक हजार रुपये की पेंशन कई पेंशन भोगियों के लिए पर्याप्त नहीं है, जिससे उनका जीवन यापन मुश्किल हो जाता है। मार्च 2021 में संसद की स्थायी समिति ने भी न्यूनतम पेंशन को तीन हजार रुपये करने की सिफारिश की थी, लेकिन अब सरकार इसे सीधे नौ हजार रुपये तक बढ़ाने पर विचार कर रही है। बैठक में चर्चा के महत्वपूर्ण मुद्दे। श्रम मंत्रालय की इस महत्वपूर्ण बैठक में दो प्रमुख मुद्दों पर चर्चा होने की संभावना है। पेंशन भोगियों की मांग के अनुसार न्यूनतम पेंशन को नौ हजार रुपये करने पर विचार किया जाएगा। साथ ही इस बैठक में नया वेज कोड बनाने पर भी चर्चा की जाएगी, जिससे कई कर्मचारियों के वेतन ढांचे में बदलाव आ सकता है। पेंशन की गणना पर पुनर्विचार। बैठक में एक अन्य महत्वपूर्ण सुझाव पर भी विचार किया जा सकता है, जिसमें पेंशन की गणना कर्मचारी के सेवानिवृत्ति से ठीक पहले के अंतिम वेतन के आधार पर करने की बात कही गई है। यदि यह प्रस्ताव स्वीकार किया जाता है, तो यह पेंशन भोगियों के लिए एक बड़ी राहत साबित हो सकता है। पेंशन भोगियों के लिए राहत की उम्मीद। सरकार के इस कदम से पेंशन भोगियों को निश्चित रूप से राहत मिलेगी, जिससे उनका जीवन स्तर सुधरेगा और वे आर्थिक रूप से अधिक सुरक्षित महसूस करेंगे। श्रम मंत्रालय की बैठक में इस पर अंतिम निर्णय लिया जाएगा और इसके बाद इस योजना के लागू होने की संभावनाओं पर ध्यान दिया जाएगा।
यह देखना दिलचस्प होगा कि इस योजना को कब तक लागू किया जाता है और इसका लाभ कितने पेंशन भोगियों तक पहुंचता है। सरकार की इस पहल से पेंशन भोगियों और उनके परिवारों के लिए निश्चित रूप से एक बड़ा बदलाव आ सकता है। ईपीएस पेंशन पेंशन मांग मानी गई तो पेंशन भोगियों की हो जाएगी बल्ले बल्ले, सात हजार पाँच सौ रू बढ़ सकती है पेंशन। ईपीएस पेंशन पेंशन मांग मानी गई तो पेंशन भोगियों की हो जाएगी बल्ले बल्ले, सात हजार पाँच सौ रू बढ़ सकती है पेंशन। ईपीएस पंचानवे ईपीएफ कर्मचारियों के लिए बड़ी खुशखबरी आ सकती है। एप्स पचानवे राष्ट्रीय संग्रह समिति ने सरकार से न्यूनतम मासिक पेंशन को बढ़ाने की मांग की है। समिति ने श्रम मंत्रालय को पंद्रह दोनों का अल्टीमेटम देते हुए कहा है कि यह दिन की मांगें पूरी नहीं की गई तो देश व्यापारी आंदोलन किया जाएगा। अपनी मांग में न्यूनतम पेंशन को समिति ने एक हजार रुपये से बढ़कर सात हजार पाँच सौ करने की मांग की है। उनका मानना है कि मौजूदा पेंशन राशि बहुत कम है और इससे पेंशन भोगियों को जीवन यापन करने में कठिनाई आती है। इनके अलावा चिकित्सा सुविधाओं की भी कमी के कारण पेंशन भोगियों की मृत्यु दर भी दिन प्रतिदिन बढ़ रही है। समिति में केंद्रीय श्रम मंत्री भूपेंद्र यादव को एक पत्र लेकर यह चेतावनी दी है कि अगर उनकी मांगें पूरी नहीं की गई तो वह रेल और सड़क परिवहन को ठप करके सामूहिक अनशन जैसे आंदोलन करेंगे। ईपीएस पचानवे क्या है? ईपीएस की शुरुआत उन्नीस सौ पंचानवे में की गई और इसे EPFO द्वारा संचालित किया गया है। इस योजना में छह करोड़ से अधिक अंश धारक और पचहत्तर लाख पेंशन भोगी लाभार्थी के रूप में है। वर्तमान में इस योजना के माध्यम न्यूनतम हजार रुपए की पेंशन सुनिश्चित है। इसके अलावा इस योजना में खाताधारक की मृत्यु के बाद उनके जीवन साथी और बच्चों को भी पेंशन की सुरक्षा दी जाती है। पेंशन भोगियों द्वारा आंदोलन की दी गई चेतावनी। समिति ने अपने पत्र में यह भी लिखा है कि अगर पंद्रह दिन के भीतर पेंशन राशि में वृद्धि नहीं हुई तो वह देशव्यापी आंदोलन करेंगे। इस आंदोलन में रेल और सड़क परिवहन को बंद करने की योजना भी शामिल है। समिति ने सुप्रीम कोर्ट के 2016 और 2022 के फैसलों का हवाला देते हैं। वास्तविक वेतन पर पेंशन भुगतान और महंगाई भत्ता घोषित करने की भी मांग उठाई गई है। अगर सरकार इस मांग को मान लेती है तो लाखों पेंशन भोगियों को राहत मिलेगी और उनकी पेंशन राशि में उल्लेखनीय वृद्धि भी होगी। इंतजार करते हैं कि सरकार इस पर क्या कदम उठाती है और पेंशन रोगियों को कब तक इसका लाभ मिलता है। ईपीएस पचानवे pension latest news, हर महीने मिलेगी सात हजार पाँच सौ रुपये पेंशन प्लस दा। ईपीएस पचानवे pension latest news, employee provident fund organisation के अंतर्गत कार्यरत प्रत्येक कर्मचारी को मासिक न्यूनतम पेंशन दी जाती है।
जानकारी के लिए बता दें, इस पेंशन फंड के अंतर्गत कर्मचारियों के खाते में 12% का योगदान कर्मचारियों के वेतन से काटा जाता है, वहीं 12% का योगदान नियोक्ता के द्वारा जमा किया जाता है। ऐसे में कर्मचारियों के मूल वेतन और नियोक्ता द्वारा जमा की गई इस संपूर्ण राशि को दो भागों में विभाजित किया जाता है, जिसमें से आठ दशमलव तीन तीन परसेंट एम्प्लॉय pension स्कीम में जाता है, वहीं तीन दशमलव छह सात परसेंट प्रतिशत हिस्सा ईपीएस में जमा किया जाता है। जैसा कि हमने आपको बताया, कर्मचारी और नियोक्ता दोनों के द्वारा जमा किए गए इस प्रोविडेंट फंड के पैसे का बंटवारा दो अलग-अलग हिस्सों में होता है। ऐसे में ईपीएस उन्नीस सौ पंचानवे के अंतर्गत जमा किए गए पैसे को लेकर अब कर्मचारी नई मांग कर रहे हैं। कर्मचारियों का कहना है कि ईपीएस के अंतर्गत पेंशन राशि को अब बढ़ाकर सात हजार पाँच सौ प्रति माह कर देना चाहिए। जानकारी के लिए बता दें, इस संपूर्ण मुद्दे पर पेंशन भोगियों द्वारा राष्ट्रीय आंदोलन का गठन किया गया है और 31 जुलाई 2024 से जंतर मंतर पर विरोध प्रदर्शन का आह्वान भी किया जा चुका है। इस संपूर्ण मुद्दे पर पेंशन भोगियों ने एकजुट मांग उठाई है कि पेंशन भोगियों को अब ईपीएस पचानवे के अंतर्गत प्रत्येक माह सात हजार पाँच सौ की राशि ईपीएस पचानवे पेंशन मिलनी चाहिए। क्या है ईपीएफ और ईपीएस पचानवे? वे सभी पाठक जो ईपीएफ और ईपीएस दोनों के बारे में विस्तृत रूप से नहीं जानते हैं, उनकी जानकारी के लिए बता दें कि ईपीएफ मुख्यतः रिटायरमेंट बेनिफिट स्कीम है, जो प्रोविडेंट फंड के रूप में कर्मचारियों को उपलब्ध कराई जाती है। वहीं ईपीएस कर्मचारियों के योगदान को ही पेंशन के रूप में उपलब्ध करवाने की स्कीम है। ईपीएस पचानवे के अंतर्गत कर्मचारी के मूल वेतन से काटी गई राशि को ही पेंशन के रूप में दिया जाता है। ऐसे में फिलहाल कर्मचारियों को ईपीएस पचानवे के अंतर्गत एक हजार चार सौ पचास रुपये की औसत पेंशन मिलती है, वहीं पेंशन भोगियों को केवल एक हजार रुपये की पेंशन इस ईपीएस पचानवे के अंतर्गत मिलती है। ऐसे में महंगाई दर को देखते हुए कर्मचारी लगातार मांग उठा रहे हैं कि कर्मचारियों की इस ईपीएस पचानवे की राशि को बढ़ाकर सात हजार पाँच सौ प्रति माह कर देना चाहिए। आठ सालों से लटकी हुई है बढ़ोतरी की यह मांग। हाल ही में इसी मांग को लेकर देश भर के करीबन अठहत्तर लाख पेंशन भोगी राष्ट्रीय आंदोलन और विरोध प्रदर्शन की शुरुआत कर चुके हैं।
पिछले आठ सालों से लगातार अठहत्तर लाख पेंशन भोगी न्यूनतम पेंशन की बढ़ोतरी की मांग कर रहे हैं, परंतु सरकार लगातार उनकी मांग को अनदेखा कर रही है, जिसको देखते हुए आखिरकार इन पेंशन भोगियों ने 31 जुलाई से जंतर मंतर पर विरोध प्रदर्शन शुरू कर दिया है। काफी लंबे समय से लटके हुए इस मामले पर सरकार लगातार निर्णय लेने से बचती रही है। ऐसे में पेंशन भोगी के संगठन ईपीएस पचानवे राष्ट्रीय आंदोलन समिति ने विरोध प्रदर्शन का फैसला किया है, जिसके अंतर्गत कमेटी के सदस्यों का कहना है कि जब तक उनकी मांगे पूरी नहीं हो जाती तब तक सरकार के खिलाफ सामूहिक प्रदर्शन किया जाएगा। वहीं कमेटी ने उन राजनीतिक दलों को समर्थन करने का आह्वान किया है जो इन पेंशन भोगियों की समस्याओं का हल निकालना चाहते हैं। एक हजार चार सौ पचास रुपये से सात हजार पाँच सौ प्रतिमाह की मांग। ईपीएस पचानवे राष्ट्रीय आंदोलन समिति के सदस्यों का कहना है कि एक हजार चार सौ पचास रुपये की मासिक पेंशन पेंशन भोगियों के लिए बहुत ही कम पेंशन साबित हो रही है। वहीं बुजुर्ग दंपतियों के लिए इस पेंशन राशि में जीवन यापन करना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता है। महंगाई के इस दौर में जहां महंगाई दर लगातार बढ़ता जा रहे, ऐसे में पिछले दस सालों से पेंशन की राशि में किसी प्रकार की कोई बढ़ोतरी नहीं की गई है। ऐसे में यह सरकार की जवाबदारी बनती है कि सरकार पेंशन भोगियों के पेंशन में बढ़ोतरी करने का महत्वपूर्ण निर्णय ले और बुजुर्गों को विभिन्न प्रकार की सुविधा उपलब्ध करवाए, जिससे वह आत्मसम्मान के साथ जीवन यापन कर सके। ईपीएस पचानवे राष्ट्रीय आंदोलन महासमिति के सचिव वीरेंद्र सिंह ने प्रेस के साथ वार्ता करते हुए यह बताया है कि यह सभी राजनीतिक दलों और सत्ताधारियों की जिम्मेदारी बनती है कि वह सभी पेंशन भोगियों को निश्चित मानदेय उपलब्ध कारण एक हजार चार सौ पचास रुपये अथवा एक हजार रुपये की राशि में प्रत्येक माह गुजरा करना अपने आप में एक संघर्ष हो जाता है। ऐसे में चिकित्सा सेवाएं तथा खाद्य पदार्थों पर खर्च करना दिन ब दिन मुश्किल होता जा रहा है। ऐसे में यह सरकारी समिति का फर्ज है कि वह मौजूदा पेंशन अमाउंट में बढ़ोतरी करें और इस महंगाई दर के अनुरूप कम से कम सात हजार पाँच सौ प्रति माह कर दे।